नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। SPN9NEWS में आज बातचीत करेंगे आम बजट की। आम बजट को आपने देखा कि कल से पूरा ढंढोरा पीटा जा रहा है, किस तरीके से देश तरक्की करेगा, अर्थव्यवस्था फाइव ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचेगा, ये तमाम जो चुचलेबाजी है वो आपने सुन चुके होंगे। लेकिन हकीकत ये है कि इसमें युवाओं को लॉलीपॉप दिया गया है, इसमें जो है देश की जो आम लोग हैं उनके साथ मजाक किया गया है। और जो सच्चाई है वो ये कि आम बजट सिर्फ और सिर्फ आम लोगों के लिए नहीं, अमीरों लोगों के लिए है। और वो इसलिए क्योंकि जिस चीज़ से आज मिडिल क्लास के लोग परेशान हैं, जो लोग पंद्रह से बीस हज़ार के आसपास कमा रहे हैं, उनका अगर आप सालाना निकालें तो दो से तीन लाख के बीच आकर अटक जाएगा। सोचिए वो लोग कितना परेशान है, क्योंकि उन्हें ट्रांसपोर्ट अदा करना पड़ रहा है, उन्हें टैक्सी का किराया देना पड़ रहा है, उन्हें जो है क्या-क्या नहीं निकालना पड़ रहा है, रेंट है, भाड़ा है, तमाम चीज़ें। इसको लेकर विपक्ष किस तरीके से हंगामा हमलावर है वो जरा देखिए इस वीडियो में।
ये मैंने आपको हिस्टोरिकल फैक्ट बताया है कि रिव्यू कमेटी बनाई गई थी जब वो प्रधानमंत्री बने थे। संविधान में संशोधन होते रहे हैं और अभी आप देख रहे हैं कि इसको लेकर के बहुत विवाद चल रहा है कि अभी जो है एक कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पे बैठे हुए व्यक्ति ने जो है स्टेटमेंट दिया, उसके बाद जो है ये बहस हो गई कि सॉवरेन क्या है, पार्लियामेंट सॉवरेन है कि कॉन्स्टिट्यूशन सॉवरेन है। तो अल्टीमेटली तो पार्लियामेंट कैसे फंक्शन करेगी ये बात भी तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। तो कॉन्स्टिट्यूशन तो सबसे ऊपर है। संविधान में भी अगर आपको कोई रिव्यू करना है, उसमें कोई संशोधन करना है, और संविधान के कई संशोधन हुए हैं, उसकी उसकी बात भी तो संविधान में ही लिखी हुई है। तो हमारा पॉइंट ये है कि जब ये कहा जाता है किसी संगठन के प्रमुख के द्वारा कि कोई इस देश में कैसे रहे, डरे कि ना डरे, तो प्रश्न ये खड़ा होता है कि वो व्यक्ति खुद किसको मानते हैं, वो व्यक्ति खुद संविधान को मानते हैं कि नहीं मानते हैं। अगर मोहन भागवत जी संविधान को मानते हैं तो फिर उनको कोई कहने, बात अलग से कहने की जरूरत तो नहीं है। संविधान में हम कैसे रहें, एक नागरिक के क्या अधिकार हैं और क्या कर्तव्य हैं, यह साफ-साफ लिखा हुआ है। हमारे संविधान में ये लिखा हुआ है ना कि इस देश का नागरिक होने के चलते आप अपनी धार्मिक मान्यता और विश्वास को मानने के लिए स्वतंत्र हैं, तो साफ-साफ लिखा हुआ है। तो अलग से ये बात कहने की जरूरत क्यों पड़ रही है? अब प्रश्न उठता है कि वो संविधान मानते हैं कि नहीं मानते हैं। अगर नहीं मानते हैं तो फिर उनकी सरकार जो है बीजेपी की, उसको इमीडिएटली बाहर हो जाना चाहिए, क्योंकि वो सरकार तो संविधान के तहत बनी है, चुनाव के तहत बनी है, लोगों ने वोट दे करके बनाया है, और कसम भी तो संविधान का ही खाए होंगे ना।
सारे एमपी, सारे मिनिस्टर, सारे चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर कसम तो संविधान का ही खाया है ना। अगर नहीं मानते हैं तो फिर संविधान का कसम क्यों खा रहे हैं? तो ये अंतर विरोधी बात है, हम ये कह रहे हैं। और ये अंतर विरोधी बात क्यों बोली जाती है, उसके दो कारण हैं। पहला, धर्म और सांप्रदायिकता से देश को कंफ्यूज किया जाता है। धार, हर धार्मिक व्यक्ति सांप्रदायिक नहीं होता है, ये समझना जरूरी है। जैसे हर दूध से जो है ना दही नहीं बनती है, रसगुल्ला भी बनता है। तो आप जो है हर दूध को दही कहना शुरू कर दें, मतलब हम ये कह रहे हैं कि आरएसएस के बनने से पहले धर्म था ना, और आरएसएस के बनने के बाद भी धर्म रहेगा। तो आरएसएस के बाद पास सांप्रदायिकता की ठेकेदारी हो सकती है, धर्म की ठेकेदारी नहीं है। पॉइंट वन। पॉइंट टू, कि इस बात से कंफ्यूज मत होइए कि इस तरह की चर्चाएं शुरू क्यों की जाती है। अब ये बोलने की कोई जरूरत तो नहीं थी, इसलिए की जाती है कि ये अंग्रेजों का टेक्टिस है। मैं बार-बार कहता हूं, फूट डालो राज करो, इंसान को आपस में लड़ाओ, उसके मुद्दे भटकाओ। bharat jodo yatra का ये लक्ष्य है कि ना हम संविधान को किसी भी तरीके से बर्बाद होने देंगे, संविधान को हम बचाएंगे, प्रोटेक्ट करेंगे। और संविधान में लोगों के ही अधिकारों की बात है, तो उनके जो मुद्दे हैं, रोजी रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, बिजली, पानी, उसको प्रमुखता से उठाएंगे।
आपने देखा, और आपने इसलिए देखा क्योंकि आज विपक्ष इसलिए बजट को लेकर हंगामा कर रहा है क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ अंदर से खोखला है, अंदर से कुछ भी नहीं है, और इसीलिए जो है modi sarkar पर हमलावर होते हुए नजर आ रहा है। मोदी जी का ये आखिरी और पूर्ण बजट था, इसमें लोगों को उम्मीद देनी चाहिए थी, महिलाओं की बात होनी चाहिए, महंगाई कम होना चाहिए था, लोगों को रोजगार मिलना चाहिए था, लोगों की सैलरी बढ़नी चाहिए थी, लेकिन इन सब चीज़ों पे कोई बात नहीं है। बात किस पे हुई है? साइकिल सस्ता हुआ है और उसके बाद मोबाइल सस्ता हुआ है। जब रिचार्ज इतना महंगा है, मोबाइल लेके करेंगे क्या आप? उसके बाद देखिए कि फिर किस तरीके से कन्हैया कुमार हमलावर होते हुए नजर आ रहा है।
ट्रेंड चल रहा है बॉयकॉट बॉलीवुड वाला, और खासतौर पे हम बात करें चाहे बेशरम रंग हो, काफी राइट विंग ग्रुप्स ने किया है। तो कांग्रेस का इस पे क्या स्टैंड है कि क्या बॉलीवुड को प्रेशराइज किया जा रहा है? और
देखिए, जब हम लोग ये प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू किए तो हमने इस्तेमाल किया वर्ड संविधान, संवैधानिक संस्थाएं, तो हम उसी दायरे में रहेंगे ना। मेरा मानना है, हमारी पार्टी ऐसा समझती है कि हर समस्या के निराकरण के लिए संविधान है और संवैधानिक संस्थाएं हैं। मान लीजिए फिल्म से जुड़ा हुआ कोई मामला है, उसको सेंसर बोर्ड देखेगी। जब सेंसर बोर्ड है तो इसका टेंशन हम लोग क्यों लें? वो सेंसर बोर्ड में जो बैठे हुए लोग हैं वो लें, या तो वो पास करें या फेल करें। अब उससे ऊपर अगर कुछ बन गया है तो हम लोगों को नहीं मालूम है। तब तो फिर कोई भी आता है, मंत्री आकर के कुछ भी बोलता है, तो फिर अलग-अलग राज्य का अपना अपना सेंसर बोर्ड होगा, अलग-अलग धर्म का अपना सेंसर बोर्ड होगा, अलग-अलग जाति का सेंसर बोर्ड होगा, अलग-अलग जिले का सेंसर बोर्ड होगा। फिर जब भी इस देश में कोई सिनेमा बने तो जो है एक कॉपी जो है वो सारे सेंसर बोर्ड को भेजा जाए, फिर रिलीज हो। कोई तो डेकोरम होगा ना। हम, हम कह रहे हैं कि किसका कॉपीराइट है केसरी रंग पे? महात्मा बुद्ध के छीवर का रंग केसरिया है। शिवाजी महाराज, साहू जी महाराज, संभाजी महाराज के झंडे का रंग केसरिया है। भाजपा के झंडे में हरा है, कोई ध्यान ही नहीं दिया है। बीजेपी के झंडे में हरा है। यहां हम बैठे हुए हैं, ये संतों की भूमि है, गुरुओं की भूमि है। केसरी रंग पंजाब का रंग है, देश के तिरंगे में जो है केसरी रंग है। किसी को कोई ठेकेदारी है क्या? अरे जिसको जो रंग पहनना है, इसीलिए हमने एक शब्द का इस्तेमाल किया था, डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी का क्या मतलब होता है? हमारे यहां अगर हम हिंदू धर्म की बात करें तो 33 करोड़ देवी देवता हैं, 33 करोड़। कोई हमको 33 करोड़ देवी देवता का नाम गिना दे, कोई पूरे देश में जो ठेकेदार बन रहा हो तो हम, हम समझ जाएंगे। यहां यह इस बात का प्रतीक है कि हमारा देश हमेशा से अभिव्यक्ति को अभि-, अपहोल्ड किया है। आप जान लीजिए कि अगर आप दर्शन का इतिहास पढ़ेंगे, भारतीय दर्शन का, तो यहां अगर भाववादी दर्शन था तो भौतिकतावादी दर्शन भी था। चार बाग भी थे यहाँ पे, यम जीवेत सुखम जीवेत ऋण कृत्वा घिवम पिबेत। तो यहाँ चारवाक भी रहे हैं, यहाँ लोग रहे हैं जो ईश्वर, ईश्वर के अस्तित्व को नकारते हैं। स्वयं महात्मा बुद्ध जो है पुनर्जन्म को नकारते हैं। तो हमारे दर्शन में, हमारी परंपरा में, हमारी संस्कृति में विविधता कूट-कूट करके भरी हुई है और कोई ठेकेदार नहीं है। हम सब इस देश के नागरिक ने एक किताब को, एक संविधान को अपना सर्वोच्च चीज चुना है, उसको माना है और उसके आधार पर ही संवैधानिक संस्थाएं बनी हैं। क्या फिल्म में होगा नहीं होगा ये सेंसर बोर्ड तय करेगा, कोई व्यक्ति तय नहीं करेगा।
आपने दोनों वीडियो को देखा और दोनों वीडियो देखकर आप समझ गए होंगे कि दरअसल आज जो modi sarkar ने बजट पेश किया है, कल जो पेश किया था, वो सिर्फ और सिर्फ लोगों को मूर्ख बनाया गया है, उसमें गरीबों के लिए नहीं है, मिडिल क्लास वाले लोगों के लिए नहीं है। ये विपक्ष इस चीज़ को लेकर modi sarkar पर हमलावर है। और वही modi sarkar के मंत्रियों को आप सुने तो उनको लगता है कि ये अमृत, अ, काल जैसा जो है बजट है, इससे बेहतर बजट कभी आया नहीं है। आप लोगों को क्या लगता है कि आपके लिए इस बजट में कुछ था या नहीं, हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। लेकिन आज के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए SPN9NEWS। नमस्कार।